Good morning students. आज आ, हम लोग कम्युनिटी मेडिसिन में प्रीवियस टॉपिक को ही कंटिन्यू कर रहे हैं। हमारा प्रीवियस टॉपिक चल रहा था ACCIDENTS AND INJURIES। तो उसमें बेसिकली हम लोगों ने ACCIDENTS और INJURIES के बारे में बात की थी कि आ, इसे किस तरीके से हम डिफाइन करते हैं। ACCIDENTS जो होते हैं कई तरीके के होते हैं, उनके होने की इंसिडेंस रेट क्या है कंट्री के अंदर, वर्ल्ड वाइड, और इनका अल्टीमेटली कम्युनिटी के अंदर पार्टिसिपेशन कितना ज़्यादा है मॉर्टेलिटी, मॉर्बिडिटी या डिसेबिलिटी के अंदर। उसी से ही रिलेटेड हम लोग बात कर रहे थे कि इसमें इसको इसमें जैसे सबसे पहला हम लोगों ने रोड ट्रैफिक ACCIDENTS के बारे में बात करना स्टार्ट किया था। तो रोड ट्रैफिक ACCIDENTS जो हैं वो किस वजह से होते हैं, क्या उनके कारण हैं, उसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे। तो रोड ट्रैफिक ACCIDENTS में रिस्क फैक्टर्स में पहले सबसे पहले हम लोगों ने बात की स्पीड के बारे में। तो जैसा हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में बात की थी कि स्पीड एक बहुत बड़ा इशू है। हम लोग दिन रात देखते हैं कि ओवर स्पीडिंग व्हीकल्स जो होते हैं वो डेफिनेटली इंजरी के लिए, ACCIDENTS के लिए एक बहुत ही प्रोन रीज़न बनते हैं। तो इसलिए इस चीज़ को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है कि स्पीड एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है। Then <clears throat> number two is drink and drive. तो जैसा हम लोग दिन रात हम लोग देखते हैं, न्यूज़पेपर्स में भी हम लोग पढ़ते हैं, मीडिया में हम लोगों के इसमें न्यूज़ भी आती है, तो हम लोग दिन रात देखते हैं कि ACCIDENTS जो हैं वो बहुत सारे ACCIDENTS जो हैं उनमें एक मेजर पार्ट जो रोड ट्रैफिक ACCIDENTS है उनके अंदर एक मेजर पार्ट रहता है जिसमें अगर जो भी व्हीकल का जो ड्राइवर है वो उसने अगर ड्रिंक किया हुआ हो, तो अगर अल्कोहल कंजप्शन डेफिनेटली कोई पर्सन कर रहा है तो उसके सेंसेस कहीं ना कहीं प्रॉपर नहीं काम कर रहे हैं, तो इस वजह से वो कहीं ना कहीं ड्रिंक एंड ड्राइव की वजह से हम लोगों को एक्सीडेंट होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसके लिए इस चीज़ को ध्यान में रखना ज़रूरी है। गवर्नमेंट इस चीज़ के लिए टाइम टू टाइम चेकअप्स भी करती है, इस तरीके की गवर्नमेंट देखती भी है इस जो भी व्हीकल्स चला रहे हैं उन लोगों को कि कहीं उन्होंने ड्रिंक तो नहीं किया, इसके लिए लॉज भी बनाए गए हैं। तो ये एक बहुत ही मेजर रिस्क फैक्टर है ड्रिंक एंड ड्राइव वाला। Then next एक और फैक्टर हमारे सामने आता है हेलमेट वियरिंग। तो टू व्हीलर्स के ऊपर, टू व्हीलर जो यूज़ करने वाले लोग हैं उनके लिए हेलमेट जो यूज़ है वो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है। बहुत सारे केसेस के अंदर हम लोग देखते हैं कि हेलमेट नहीं पहनने की वजह से ACCIDENTS जो भी होते हैं उनमें इंजरी का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। सपोज हेड इंजरी अगर बिना हेलमेट की वजह से किसी पर्सन को होती है तो डेफिनेटली उसकी मॉर्टेलिटी के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, काफ़ी हायर हो जाते हैं। तो इसलिए हेलमेट वियरिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है रोड ट्रैफिक ACCIDENTS के अंदर। अगर हेलमेट वियरिंग रहती है तो बहुत सारे कंडीशंस में हम लोग देखते हैं कि उसकी वजह से पर्सन जो है वो माइनर इंजरीज ही उसको होती हैं, अगर किस तरीके का एक्सीडेंट हो गया तो, और उसकी वजह से कोई मेजर इंजरी नहीं होती, उससे पर्सन बच जाता है। प्लस ही साथ ही हेड इंजरी नहीं होने की वजह से, क्रिटिकल नहीं होने की वजह से मॉर्टेलिटी के अंदर उसके जाने की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा कम हो जाती है।
Then इसी के अंदर ही अगर हम फोर व्हीलर्स की बात करें तो फोर व्हीलर में सीट बेल्ट का यूज़ जो है, ठीक है ना, तो सीट बेल्ट जो है उसका यूज़ हम लोग देखते हैं कि बहुत ही ज़्यादा उसके लिए गवर्नमेंट हम लोगों को इंसिस्ट करती है कि जब भी आप फोर व्हीलर ड्राइव करते हैं, चलाते हैं, तो सीट बेल्ट का यूज़ डेफिनेटली आपको करना चाहिए। वो क्यों करना चाहिए कि सपोज़ अगर किसी कंडीशन में कोई एक्सीडेंट होता है, कोई फ्रंट कॉलिजन होता है, कुछ भी होता है, तो आपकी बॉडी आपके साथ जो है व्हीकल के अंदर जो है उसका बहुत ज़्यादा इंजरी होने के चांसेस जो हैं वो बच जाते हैं, क्योंकि आप अपनी गाड़ी की सीट के साथ में अटैच्ड रहते हैं। तो सीट बेल्ट का यूज़ जो है वो बहुत ही ज़्यादा आज की डेट में हम लोग देखते हैं रोड जो ट्रैफिक ACCIDENTS हैं उनमें अगर पर्सन नहीं करता है तो उसके होने के चांसेस एक्सीडेंट होने के, जब भी एक्सीडेंट होता है तो इंजरी होने की प्रोबेबिलिटी या मॉर्टेलिटी की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। साथ ही जैसा आजकल हम लोग देखते हैं कि एयर बैग्स जो हैं, जितने भी अच्छे व्हीकल्स हैं, जितने भी आजकल फोर व्हीलर्स आ रहे हैं, उनमें सभी में ही कंपनी ने सेफ्टी मेजर्स की फॉर्म में एयर बैग्स का जो यूज़ है वो बहुत ही एक बेसिक सेफ्टी मेजर के रूप में करना स्टार्ट कर दिया है, ताकि अगर किसी भी तरीके की कोई मिसहैपनिंग होती है, कोई एक्सीडेंट होता है, तो उस कंडीशन में जो एयर बैग्स हैं वो खुल जाते हैं और उसकी वजह से पर्सन की बॉडी के ऊपर डायरेक्ट कॉलिजन नहीं होने की वजह से उसको इंजरी होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो रिस्क फैक्टर में फोर व्हीलर्स के अंदर हम लोग क्या देखते हैं यहाँ पर कि सीट बेल्ट और एयर बैग्स, इनका यूज़ जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हम लोगों के सामने निकल करके आता है। इसके अलावा एक और रीज़न हमारे सामने रहता है डिस्ट्रक्टेड ड्राइविंग। डिस्ट्रक्टेड ड्राइविंग जैसा हम लोग इंडियन सर्कमस्टेंसेस के अंदर देखते हैं कि हम लोग रूटीन में जब भी व्हीकल चला रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, तो हम लोग देखते हैं कि कई बार चलाते हुए कोई एनिमल्स हो गए, स्ट्रे एनिमल्स जो भी हैं, कोई डॉग हो गया, काऊ होगी, कुछ भी इस तरीके के स्ट्रे एनिमल्स जो हैं वो कई बार सड़क के बीच में आ जाते हैं, या सपोज सड़क पार करते हुए कई लोग ध्यान नहीं देते हैं तो उसकी वजह से, या रेड लाइट के ऊपर लोग अचानक एकदम से गाड़ी क्रॉस करने की कोशिश करते हैं तो उसकी वजह से, या डिस्ट्रक्टेड ड्राइविंग के अंदर एक और जो मेजर आज की डेट में हम लोग जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर देखते हैं, that is use of mobile phone. तो हम लोग गाड़ी चलाते हुए मोबाइल फ़ोन का यूज़ करते हैं फोर व्हीलर के ऊपर, टू व्हीलर के ऊपर, तो डेफिनेटली उसकी वजह से हमारा जो ध्यान है, जो अटेंशन है ड्राइविंग के ऊपर वो कम होता है और उसकी वजह से एक्सीडेंट होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इन चीज़ों का यूज़ जो है वो गवर्नमेंट इस चीज़ के लिए हमें इंसिस्ट करती है कि ड्राइव करते वक्त आप मोबाइल फ़ोन का यूज़ नहीं करें, इसके लिए पेनल्टीज़ भी गवर्नमेंट लगाती है, ये सब चीज़ें हम लोगों को बताई जाती हैं। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान में रखना है कि एक मेजर कॉज हम लोगों के सामने निकल करके आता है डिस्ट्रक्टेड ड्राइविंग। तो इनका थोड़ा ध्यान रखें कि जब भी हम फोर व्हीलर या टू व्हीलर यूज़ कर रहे हैं तो इन चीज़ों का यूज़ है, या सपोज चलाते हुए ध्यान देना, या जो भी अगर आस आसपास कोई स्ट्रे एनिमल्स का ऐसा कुछ लगता है एरिया है जहाँ पर इस तरीके के सस्पेक्टेड है कि स्ट्रे एनिमल्स वहाँ पर आ सकते हैं, तो उन चीज़ों को थोड़ा सा वहाँ पर कॉन्शियस ड्राइविंग करके इन चीज़ों को होने से बचाया जा सकता है। तो ये कुछ रिस्क फैक्टर्स थे जिनकी वजह से एक्सीडेंट या इंजरीज होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
अब जो हमारा एक मेन ऑब्जेक्ट हमारा जो कम्युनिटी मेडिसिन में रहता है प्रिवेंशन का, तो किस तरीके से इसका जो प्रिवेंशन स्ट्रेटजी है उसे हम अप्लाई कर सकते हैं। तो प्रिवेंशन स्ट्रेटजी में सबसे पहली चीज़ आती है डाटा कलेक्शन। तो डाटा कलेक्शन क्या है? डाटा कलेक्शन वो एक प्रोसेस है जिसमें हम लोग देखते हैं कि कम्युनिटी के अंदर जो भी ACCIDENTS हो रहे हैं, रोड ट्रैफिक ACCIDENTS हो रहे हैं, उसका डाटा कलेक्शन करके उसके कॉजेज़ को हमारे सामने लेकर के आना कि जितने भी ACCIDENTS हुए।